जब आप अपने घर में english बोलने की कोशिश करते हैं ना तो आप कई बार सिर्फ इसलिए अटक जाते हैं क्योंकि आपको ये पता ही नहीं होता कि एक छोटा सा दिखने वाला वाक्य, एक छोटा सा वाक्य किस तरह से बोलना है। जैसे कि कपड़े ठीक से रखो, इधर उधर मत बिखेरो, चैनल नंबर 209 लगा दो, अपनी आंखें खराब मत करो, नाखून काटने वाला कहां गया, फैन को दो पर रखो, सेब का छिलका उतार दो, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, दीवार पर सहारा मत लो, मुझे चक्कर आ रहे हैं, मैं इन पिंपल्स से परेशान हो गई हूं। यही नहीं, इस तरह के कितने सारे सेंटेंस आज मैं आपके लिए लेके आया हूं, बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट। घर परिवार की आधी english तो आप आज ही सीख जाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं आपके घर से। आपके घर पर एलमीरा तो होगी, जिसे हम हिंदी में अलमारी कहते हैं। अब चूंकि आप english सीख रहे हैं, आज के बाद इसे अलमारी नहीं कहना है आपको, आपको कहना है एलमीरा। एलमीरा खोलो, ओपन द एलमीरा। एलमीरा को आधा खुला रखो, कीप द एलमीरा हाफ ओपन, या फिर कीप द एलमीरा अजार। आधा खुला के लिए हाफ ओपन कहते हैं, या फिर आप अजार भी कह सकते हैं। एलमीरा को पूरा खुला रखो, keep the almirah fully open. एलमीरा को थोड़ा खुला रखो, थोड़ा खुला, keep the almirah slightly open, या फिर keep the almirah partly open. जिस तरह से हमने एलमीरा की बात की, उसी तरह से हम दरवाजे या खिड़कियों की भी बात कर सकते हैं। दरवाजा खोलो, ओपन द डोर। दरवाजे को आधा खुला रखो, keep the door half open या कीप द डोर अजार। दरवाजे को पूरा खुला रखो, keep the door fully open. दरवाजे को थोड़ा खुला रखो, keep the door slightly open या keep the door partly open. अच्छा, यहां पर जो सेंटेंसेस मैं आपको बता रहा हूं, ज्यादा टाइम मैं आपको दे नहीं रहा हूं नोट करने के लिए। अभी आप ज्यादा नोट भी मत करिए, केवल सुनते जाइए, समझते जाइए, क्योंकि इस वीडियो के आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि एक आर्टिकल में मैंने इसको लिखा है, कहां पर है वो आर्टिकल आपके लिए, जहां पर ये सभी सेंटेंसेस आपको मिल जाएंगे। कपड़ों को एलमीरा में रख दो, कपड़ों को एलमीरा में रख दो। रखने को आप पुट या कीप दोनों तरीके से सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। Put the clothes into the almirah या फिर keep the clothes into the almirah. कपड़े ठीक से रखो, इधर उधर मत बिखेरो। कपड़े ठीक से रखो, इधर उधर मत बिखेरो। Keep the clothes properly, don't mess up. Mess up का मतलब होता है इधर उधर बिखेर देना। कपड़ों को हैंगर पर लटकाओ, hang the clothes on hangers या फिर put the clothes on hangers. दोनों तरीके में से किसी भी तरीके से आप बोल सकते हैं। कपड़ों को एलमीरा से बाहर निकालो। बाहर निकालने को आप टेक आउट कहते हैं। Take the clothes out of the almirah.
एलमीरा बंद कर दो, क्लोज द एलमीरा। अच्छा, जिस तरह से एलमीरा को क्लोज करने की बात आती है, ठीक उसी तरह से आप दरवाजे या खिड़कियों को भी क्लोज करते हैं। ऐसे में जब हम कहते हैं दरवाजा बंद कर दो, यहां पर इस सेंटेंस को दो तरीके से बनाया जा सकता है, क्लोज द डोर या फिर शट द डोर। लेकिन ध्यान रहे, जनरली एलमीरा के साथ आप शर्ट वर्ड का यूज नहीं करते, दरवाजे और खिड़कियों के साथ करते हैं। अच्छा, यहां पर दो सेंटेंस मैं आपके सामने रखता हूं, थोड़ा इंटरेस्टिंग है, बहुत ही प्यारा सा डिफरेंस है। पहला सेंटेंस है, खाते वक्त अपना मुंह बंद करो, close the mouth while eating. और दूसरा सेंटेंस है, खाते वक्त अपना मुंह बंद रखो, यानी कि यहां पर सेंस थोड़ा दूसरा वाला आ रहा है कि खाते वक्त ना बातें मत करो, वो वाला सेंस आ रहा है, मुंह बंद रखो अपना, shut the mouth while eating. तो जब आप किसी को ये कहते हैं कि बातें मत करो, मुंह बंद रखो, तो वहां पर शट वर्ड का यूज करते हैं। और जब आप किसी से ये कहना चाह रहे हैं कि आपका मुंह के अंदर का हिस्सा दिखना नहीं चाहिए, ऐसे में आप क्लोज का यूज करते हैं। तो देखिए कितना इंटरेस्टिंग डिफरेंस है दोनों सेंटेंसेस में। कपड़ों को कील पर लटका दो, कील को हम नेल कहते हैं, hang the clothes on the nails. यहां पर एक कील लगा दो, हैमर अ नेल हियर या फिर इंसर्ट अ नेल हियर, दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। मैं इस कील पर अपनी फोटो लटकाऊंगा, मैं इस कील पर अपनी फोटो लटकाऊंगा, I will hang my photograph on this nail. नाखून काटने वाला कहां गया? नाखून काटने वाले को हम नेल कटर भी कहते हैं और नेल क्लिपर भी कहते हैं। Where is the nail cutter या फिर where is the nail clipper. मेरा चार्जर नहीं मिल रहा है, I can't find my charger, I can't find my charger. मेरा मोबाइल नहीं मिल रहा है, I can't find my mobile, I can't find my mobile. तो जब भी आपको अपने घर में कोई चीज नहीं मिल रही हो तो हमेशा आई कांट फाइंड इस फॉर्मेशन का यूज आप कर सकते हैं। I can't find my mobile, I can't find my charger, I can't find my book. जैसे किताब आपको नहीं मिल रही है, I can't find my book. कपड़ों को बाहर लटका दो, यानी कपड़ों को बाहर सुखा दो। Put the clothes in the sun या फिर put the clothes under the sun. सूर्य एक प्राकृतिक सैनिटाइजर है। सैनिटाइजर क्या होता है? जो सफाई कर देता है, साफ कर देता है। The sun is a natural sanitizer. आज नीली शर्ट पहनो, पहनने को पुट ऑन कहते हैं। Put on the blue shirt today. अभी का अभी इस टी शर्ट को उतार दो। उतारने को टेक ऑफ कहते हैं। Take off this T shirt right away. Right away का मतलब अभी का अभी, यानी इसी वक्त। जूते पहन लो, पुट ऑन द शूज। जूते उतार दो, टेक ऑफ द शूज।
यहां पर भी आपने पहनने के लिए पुट ऑन और उतारने के लिए टेक ऑफ का यूज किया। संतरा छील दो या फिर मैं कहूं कि संतरे का छिलका उतार दो। इस सेंटेंस को बनाने के दो तरीके हैं। पहला तरीका है remove the peel of the orange और दूसरा तरीका है पील ऑफ द ऑरेंज। अच्छा, यहां पर मैं आपको बता दूं कि संतरे के बाहर का जो छिलका होता है, जिसे आप छिक्कल भी कहते हैं, उसे इंग्लिश में पील कहते हैं। इसीलिए हमने यहां पर कहा remove the peel of the orange. अच्छा, इसी तरह का एक और सेंटेंस लेते हैं, सेब का छिलका उतार दो। अब सेब जो है ना, उसका जो बाहर का छिलका होता है वो इस तरह का नहीं होता है कि वो अलग से हो कुछ, वो तो बिल्कुल चिपका हुआ होता है, उसकी ना स्किन होती है, वो उसे स्किन कहते हैं। Remove the skin of the apple. और दूसरा तरीका है पील ऑफ द एप्पल। और अगर हमें कहना है केला छील दो, केला छील दो। अब केले का जो बाहर का छिलका होता है वो बिल्कुल वैसे ही होता है, अलग सा होता है बिल्कुल, जैसे कि ऑरेंज का होता है, इसे उसे पील कहा जाता है। Remove the peel of the banana या फिर पील ऑफ द बनाना। सिर पर तेल लगा लो। तेल लगाने को अप्लाई करना कहते हैं। Apply the oil on the hair. सिर पर तेल मालिश कर दो। अच्छा, तेल मालिश को आप ऑयलिंग कहते हैं। Do oiling on the hair. शरीर पर तेल मालिश कर दो। अच्छा, यहां पर जो तेल लगाया जा रहा है, जिसकी मालिश की जा रही है, वो बॉडी पे की जा रही है, तो इसे ऑयलिंग नहीं कहते हैं, इसे कहते हैं body massage. Do body massage. Massage की स्पेलिंग देखिए M A double S A G E. और अगर मैं कहूं उसे मैसेज कर दो, मैसेज, वहां पर मैसेज की स्पेलिंग अलग है, M E double S A G E, message him या फिर टेक्स्ट हिम। तुम मुझे मैसेज क्यों कर रहे हो? Why are you messaging me या फिर why are you texting me. मेरे चेहरे पर बहुत सारे पिंपल्स हो गए हैं। I got so many pimples on my face. अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आपको पिंपल्स हो सकते हैं। If you have oily skin you may have pimples. अच्छा, आपके घर पे टीवी होगा, टीवी या एलईडी, एलसीडी भी आप कहते हैं। टीवी ऑन कर दो, ऑन करने को स्विच ऑन कहते हैं या टर्न ऑन कहते हैं। स्विच ऑन द टीवी या turn on the TV. TV off कर दो, स्विच ऑफ द टीवी या टर्न ऑफ द टीवी। आवाज बढ़ा दो, इंक्रीज द वॉल्यूम या टर्न द वॉल्यूम अप। तो या तो इंक्रीज कर दो या टर्न अप कर दो। और अगर आवाज को कम कर दो, बोला आवाज कम कर दो, तो यहां पर आप कह सकते हैं डिक्रीज द वॉल्यूम या टर्न द वॉल्यूम डाउन या फिर लोअर द वॉल्यूम। तीनों में से किसी का भी आप यूज कर सकते हैं। आप रट लीजिए, जो आपको मन करे उसे बोलिए।
कलर्स लगा दो, कलर्स एक चैनल है ना, तो जब भी किसी चैनल को लगा दो तो ऐसे में ट्यून इन का आप यूज करेंगे। Tune in to Colors, tune in to Colors, या फिर सोनी लगा दो, tune in to Sony. 98.3 FM लगा दो, ट्यून इन टू 98.3 एफएम। 209 लगा दो। कभी-कभी आप किसी पर्टिकुलर नंबर को लगाने की बात करते हैं कि चैनल नंबर 209 लगा दो या 512 लगा दो, 310 लगा दो, तो ऐसे में भी ट्यून इन का यूज करेंगे। ट्यून इन टू 209। कोई न्यूज चैनल लगा दो, tune in to some news channel. TV on रहने दो, टीवी ऑन रहने दो, कीप द टीवी ऑन या फिर keep the TV switched on. वह पूरे दिन टीवी में घुसा रहता है, वह पूरे दिन टीवी में घुसा रहता है। He is engaged on TV throughout the day. अपनी आंखें खराब मत करो, अपनी आंखें खराब मत करो। खराब करने के लिए स्पॉइल कह सकते हैं, रूइन कह सकते हैं, डैमेज कह सकते हैं। Don't spoil your eyes, don't ruin your eyes, don't damage your eyes. अच्छा, यहां पर जो वर्ड रूइन है ना, इसको प्रोनाउंस करने में बहुत सारे लोगों को दिक्कत होती है। रूइन, रू इन ऐसे बोलना है, रूइन। बहुत ज्यादा टीवी देखना तुम्हारी आंखें खराब कर सकता है। Watching TV too much may damage your eyes. बहुत पास से टीवी देखना तुम्हारी आंखें खराब कर सकता है। पिछली बार था बहुत ज्यादा टीवी देखना, इस बार है बहुत पास से टीवी देखना। Watching TV too closely may damage your eyes, may ruin your eyes, may spoil your eyes. मुझे ये धारावाहिक देखना बहुत पसंद है। I love to watch this serial. यह धारावाहिक मेरा पसंदीदा है। This serial is my favourite. अच्छा, आपके घर पे फैन भी है और फैन का रेगुलेटर भी होता है। आपने रेगुलेटर देखे होंगे ना, 1 2 3 4 5 नंबरिंग होती है उसमें। फैन ऑन कर दो, switch on the fan. Fan off कर दो, स्विच ऑफ द फैन। पंखा तेज चल रहा है, the fan is running fast. ये पंखा चलते समय तेज आवाज कर रहा है। This fan is making a loud noise while running. This fan is making a loud noise while running. ये आवाज क्यों कर रहा है? Why is it making noise? शायद इसकी मोटर खराब हो गई है। Maybe its motor is malfunctioning. Malfunction का मतलब होता है किसी भी इक्विपमेंट का सही से काम न करना। Maybe its motor is malfunctioning. इसे ठीक करवा दो। Get it repaired. किसी भी चीज को ठीक करवाने की बात आए, हमेशा ये सेंटेंस आपको रट लेना है, गेट इट रिपेयर्ड। जैसे किसी ने मोबाइल दिखाया आपको, कहा कि मोबाइल खराब हो गया, तो आप कह सकते हैं गेट इट रिपेयर्ड। अपना मोबाइल ठीक करवा दो, गेट योर मोबाइल रिपेयर्ड।
अच्छा, फैन पे हम वापस आते हैं। रेगुलेटर को दो पर लगा दो। ऐसा अक्सर होता है ना, दो की स्पीड पे, एक की स्पीड पे, तीन की स्पीड पे, तो जब आपसे कोई कहे रेगुलेटर को दो पर लगा दो, keep the regulator at two, इसे पांच पर लगा दो, बहुत घुटन हो रही है। Keep it at five, it's very suffocating right now. Speed बढ़ा दो, फैन की स्पीड को बढ़ाने की बात हो रही है। इंक्रीज द स्पीड, फैन की स्पीड बढ़ा दो। Increase the speed of the fan. अच्छा, ये बहुत लंबा सा लगता है sentence, increase the speed of the fan, तो इसकी जगह पर इंग्लिश नेटिव एक छोटा सा सेंटेंस यूज कर लेते हैं, स्पीड अप द फैन। और ठीक इसी तरह से स्पीड घटा दो, घटाने के लिए डिक्रीज कह सकते हैं, रिड्यूस भी कह सकते हैं, डिक्रीज द स्पीड या फिर रिड्यूस द स्पीड। फैन की स्पीड घटा दो, decrease the speed of the fan या reduce the speed of the fan. और एक छोटा सा सेंटेंस भी कहा जा सकता है, स्पीड डाउन द फैन। अब आ जाते हैं आपके मोबाइल पे। मेरे पास एक एम आई मोबाइल है, मेरे पास एक एम आई मोबाइल है, I have an M I mobile. मेरे पास एक सैमसंग मोबाइल है, I have a Samsung mobile. मेरे पास एक आईफोन है, आई हैव एन आईफोन। मेरा मोबाइल चाइना में बना हुआ है, यानी कि चाइना मेक का है। My mobile is a China make. मेरे मोबाइल में तीन कैमरे हैं, लेकिन पिक्चर क्वालिटी बकवास है। My mobile has three cameras but picture quality is pathetic. Pathetic का मतलब बिल्कुल बेहुदा बकवास। तेरा बढ़िया है, दस हजार का है, लेकिन कैमरा जबरदस्त है। होता है ना अक्सर ऐसा, yours is better, it's only for ten thousand but the camera quality is awesome. जबरदस्त मतलब ऑसम। मेरे मोबाइल का कैमरा 42 मेगापिक्सल का है। My mobile has a 42 megapixel camera. मेरे मोबाइल की स्क्रीन टूट गई है। My mobile screen is broken. मैं इसे ठीक करवाऊंगा। I will get it repaired. I will get it repaired. साढ़े चार हजार रुपए लग रहे हैं। It's costing forty five hundred rupees. इससे बढ़िया तो नया मोबाइल ही खरीद लूंगा। इस सेंटेंस को बोलने के दो तरीके हो सकते हैं। It's better to buy a new mobile then. It's better to buy a new mobile then. या फिर I would rather buy a new mobile. I would rather buy a new mobile. एक अच्छा मोबाइल कम से कम दस हजार में मिलेगा। A good mobile will cost minimum ten thousand rupees. दिन भर मोबाइल पे मत घुसे रहा करो। दिन भर मोबाइल पर मत घुसे रहा करो। Don't just be on mobile for the whole day. Don't just be on mobile for the whole day. बस इसी तरह से इस सेंटेंस को रट लेना है और घर में कोई बच्चा जो मोबाइल पे घुसा रहे उस बच्चे को तुरंत ये बोल करके मोबाइल उससे छीन लेना है और फिर उसे ये भी बोलना है इससे आपकी आंखें खराब होती हैं, इट स्पॉइल्स योर आईज, या फिर इट रुइंस योर आईज, या फिर इट डैमेजेस योर आईज, या इट हार्म्स योर आईज।
अब लेते हैं कुछ ऐसे सेंटेंसेस जनरली जो हमें अपने घर में बोलने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे बिस्तर से उतर जाओ गेट ऑफ़ द बेड किसी भी चीज़ से उतरने को हमेशा गेट ऑफ़ कहते हैं, ध्यान रहे। और चढ़ने को गेट ऑन बिस्तर पर आ जाओ गेट ऑन द बेड बिस्तर सही कर लो, जैसे सोने से पहले आपकी मम्मी आपसे कहते हैं बिस्तर सही कर लो प्रिपेयर द बेड या फिर मेक द बेड मेरा रूम खचपच हो रखा है, मुझे इसे ठीक करने दो। My room is messed up यानी सब फैला हुआ है यहाँ वहाँ। My room is messed up let me arrange it मुझे एक तकिया चाहिए। तकिए को पिलो कहते हैं। I need a pillow मैं तकिए के बिना नहीं सो सकता। I can't sleep without a pillow I can't sleep without a pillow क्या मैं फ़ैन चला दूँ? Do I switch on the fan आज बहुत ज़्यादा गर्मी है। इट्स टेरिबली हॉट टुडे या फिर इट्स ब्लिस्टरिंग हीट टुडे आज कड़कड़ाती ठंड है। कड़कड़ाती ठंड यानी जिसमें आप काँप रहे हैं। It's a bitter cold today या फिर it's a shivering cold today बारिश ने मौसम को खुशनुमा कर दिया है, यानी बहुत मज़ा आ रहा है। The rain has made the weather pleasant the rain has made the weather pleasant inverter ठीक से काम नहीं कर रहा है। Inverter is not functioning well या फिर इन्वर्टर इज़ मेल फंक्शनिंग मैंने आपको बताया ना मेल फ़ंक्शन करना कहते हैं, किसी भी इक्विपमेंट का खराब तरीके से काम करना। दीवार पर सहारा मत लो। Don't lean against the wall किसी पर सहारा लेने को लीन अगेंस्ट कहते हैं, जैसे मुझ पर सहारा मत लो। Don't lean against me अलमीरा पर सहारा मत लो। Don't lean against the almirah इस पर सहारा मत लो। कोई भी चीज़ है, उस पर कोई बच्चा सहारा ले रहा है तो आप कह सकते हैं डोंट लीन अगेंस्ट इट कहीं नज़र ना लग जाए। टच वुड बहुत दिनों से आपको देखा नहीं। इसके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक फ्रेज यूज़ होता है लॉन्ग टाइम नो सी जैसी आपकी मर्ज़ी एज यू विश या फिर एज यू प्लीज़ भगवान की कृपा से मैं सुरक्षित हूँ। By God's grace I am safe माफ़ कीजिएगा, मुझे थोड़ी देर हो गई। अगर ये सेंटेंस आपको किसी को बोलना पड़े तो बस एक सेंटेंस रट लीजिए sorry I got a little late कृपया अपने आप लीजिए। जैसे मान लीजिए कि आप अपनी मम्मी से पानी मांग रहे हैं तो आपकी मम्मी आपसे कह सकती है प्लीज़ हेल्प योरसेल्फ यानी खुद लो, ये नहीं कि दूसरे से मंगाओ, कृपया अपने आप लीजिए। इस दवा से आपका बुखार उतर जाएगा। Your fever will go down with this medicine your fever will go down with this medicine मुझे चक्कर आ रहे हैं। चक्कर आने के लिए गिडी या dizzy I am feeling giddy या फिर I am feeling dizzy आकाश में बादल ही बादल छाए हुए हैं, यानी कि पूरा जो स्काई है, जो आकाश है, वो ओवरकास्ट हो रखा है क्लाउड से। The sky is overcast with clouds. आज उमस बहुत ज्यादा है। आज उमस बहुत ज्यादा है। उमस का मतलब होता है ह्यूमिडिटी, यानी बहुत ही ह्यूमिड है आज। It's very humid today. हवा बंद है। The wind is still. Still मतलब बिल्कुल स्थिर। अच्छा, इस वर्ड से रिलेटेड एक सेंटेंस मुझे ध्यान आता है, कृपया स्थिर रहें, मुझे अपनी तस्वीर लेने दें। तो आप किसी व्यक्ति को जैसे उसकी तस्वीर लेते हैं तो आप कहते हैं ना, बिल्कुल एक मिनट, एक सेकंड रुक जाओ, ऐसे ही खड़े रहना। Please stand still, let me take your photograph. Please stand still का मतलब है कृपया ऐसे ही रहिए जैसे आप हैं, स्थिर रहिए। Let me take your photograph, मुझे अपनी तस्वीर लेने दीजिए। ये दवा खाली पेट लेना। Take this medicine on empty stomach. Take this medicine on empty stomach. मौसम अचानक खराब हो गया है। The weather has suddenly turned bad. The weather has suddenly, अचानक से, टर्न बैड। आज हमने जितने भी सेंटेंस सीखे हैं, इन सभी सेंटेंसेस को मैंने एक आर्टिकल में लिख दिया आपके लिए अपनी वेबसाइट पर। उस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप जरूर जाकर चेक करिएगा। Thank you so much for watching this video guys. अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल को, और कम से कम अपने एक फ्रेंड को शेयर जरूर करिएगा व्हाट्सएप या फेसबुक पर। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Take care, good bye.
सभी वीडियोस एक के बाद एक देखने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए या फिर spoken English Guru Android app install कर लीजिए। आप चाहें तो कंप्लीट कोर्स किट भी मंगवा सकते हैं, जिसमें मेरी सभी बुक्स हैं और साथ ही लेसन वाइज वीडियोस की पेन ड्राइव भी। विजिट करिए मेरी वेबसाइट www.spokenenglish.guru। अगर आप एक सक्सेसफुल ब्लॉगर बनना चाहते हैं तो आप मेरा ब्लॉगिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको सिक्स मंथ्स का फ्री टेक्निकल सपोर्ट दिया जाता है। अधिक जानकारी के लिए विजिट करिए www.wemakebloggers.com।